चल पड़े हैं प्रगती पत पर अब तो ये संकल्प है काम हम पूरा करेंगे तरकी ही विकल्प है MDDA भारत के उतरी हिस्से में बसा कड़वार उक्षेत्रो जिसके दामन को गंगा की लहरी चूंपी है जहां यमना जीवन का राख सुनाती है उतरा खंड की खुबसूरत बादियां जिसका दुशाला बन की लिट्टी रहती है वहाँ बसी है इंगुस्तान के सबसे पुरानी शहरों में शुमार होने वाले देहरा दून और मसूरी देहरा का मतलब घर और दून यानी बादियां बात्म का शहर देहरा दून दूसरी तरफ मसूर की उपज के चलते प्रसिद्वा शहर मसूरी कुद्रत की गोजनी बसे ये दूनों शहर सदियों से एक फुष्णुमा जिंदगी की कहानी सुनाते रहते हैं प्रकृती ने इन शहरों को कुछ साधा ही अपनी नेमते बक्षी है जिनके बज़े से दुनिया भर के लोगों को ये शहर अपनी तरफ आकर शित करते रहते हैं मौजूदा दौर के बदलते वक्त में शहरों नी भी आधुनिकता से हाथ मिलाया है और विकास के रास्ते पर चलनेते हैं और इक चेहनों को तरफ्की की बुलंडियों तक पहुँचाने का भीला उठाया है मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरन यानी MD-DNA कुदरत में वो तराखन की धर्ती को जो नेमते बक्षी हैं उनसे छेड चार किये बिना MD-DNA तरक्की से ताल मेल करके दिखाया है और इसी के चलते देहरादून विक्षेतर को केंद्र सरकार की अती महत्वा कांक्षी स्मार्ट सिटी योजना में शामिल किया गया है देहरादून चेतर के लिए ये गौरव की बात है कि से हिंदुस्तान की सौ स्मार्ट सिटीज में जगा मिली है ये MDDA की निरंतर कोशिशों का ही नतीजा है आप देखें गाले पांच साल के अंदर देहरादून का कोई गरीब ऐसा नहीं रहेगा जिसके पास अपना एक छोटा फ्लेट नहीं हो और विकास के लिए जरूरी यूजनाओं को अमली जामा पहनाने के उतेश से UP Urban Planning and Development Act 1973 के तहत 1984 में NDDA का गठन हुआ था तब से लगातार NDDA अपने लक्षिक योर फ्रियासरत है जिसके नतीचे बदलाव की कहानी खुद वया करते हैं वक कम है और चुनोतियां बड़ी लेकिन एक बादा है खुद से जो ठकने नहीं देता एक जिद है शहर के काया कर्प की तो पूरी करनी है लेहाजा रात होया दिन काम का पहिया निरंतर घुमता रहता है हर सुबा एक कदम आगे बढ़ चुकने का संदेश ने कराती है MDDA का संकल्प है मसूरी देरागून को स्मार्ट सिटी बनाने करें मसूरी मोरी आगे बनाने का उल रहता है MDDA अस्तित्तु में तो 1984 में ही आ गया था लेकिन नई दोर के नई चुनोतियों से निपटने के लिए एक सटीक प्लानिंग की ज़रूरत थी इसके चलते तए समय के अंदर ही 13 दून मास्टर प्लान 2001 तयार किया गया लेकिन जैसे जैसे वक्त भीता गया नई नई ज़रूरते सामने आती गई इसलिए MDDA के काम को विवस्ते धंग से चलाने के लिए भवन निर्मान कानून और महायोजना को फिर से नई परिस्थितियों और चुनोतियों के मताबिक तयार किया गया 19 नवंबर 2009 को मास्टर प्लान 2025 सामने आया MDDA का स्मार्ट प्लान आम जनता को कम दामों में बहतरीन आवास उपलब्द कराने के मास्टर प्लान को पूरी तरह लागो करना योजनाओ को पूरा करने के लिए जरूरी भूमी का आधिक रहन शेहर के विकास की योजनाओ पर जल्दी से जल्दी अमल करना विकास के साथ साथ शेहर की नए सर्गिक खूपसूर्थी और पर्यावरन में संतुलन बनाय रखना Municipal Corporation, जनकारे विभाग और शेहरी विकास में लगी दूसरी संस्थाओं के साथ तालमेल अवैध निर्मान पर प्रभावशाली धंग से अंकुष लगाना अवैध निर्मान की समस्या न सिर्फ शेहरी विकास के रास्ते का सबसे बड़ा रोड़ा थी बलकि मसूरी देहरादून विकास प्राधिकरन के लिए भी चुनोती बनी हुई थी इससे निपटने के लिए प्राधिकरन ने पबलीक ग्रिवांस रिड्रेस सेल का गठन किया इस सेल में काबिल अफसरों का एक ऐसा सचल दस्ता तयार किया गया जो अवैध निर्मान सम्मन्दी किसी भी शिकायत पर तुरन प्रभावी जगा पहुँच कर कारवाई कर सके और समस्या का निपटारा कर सके लेकिन अवैध निर्मान की समस्या इतनी आसान भी नहीं ये समस्या लगभग पूरे उत्तरा खंड की समस्या है इस समस्या से निपटने के लिए सरकार्नी जनहित में वन टाइम सेटल्मेंट स्कीम के अंतरगत प्राधी करण के एक शेतर में आने वाले अवैध मकानों को वैध बनाने की प्रक्रिया शुरू की MDDA ने जगा जगा घोम कर 87 कैम्प लगाए जिसमें 3641 मामले निपटाए गए और प्राधी करण को इस से 15 करोड रुपए का राजस्व प्राप्त हुआ भरोसे के लिए ज़रूरी होती है कामकाज में बार दर्शिता और जवाब देही MDDA ने आम जनके विश्वास की कसोटी पर खरावतरने के मक्सट सिक्कारियों को पूरी तरह पार दर्शी एवं जवाब देह बनाने के लिए इगवननेंस का उपियोग किया और सूचन तक्नीक की मदद से प्राधी करण को इओफिस बनाने की तरफ कदम बढ़ाया यानि इंटरनेट पर हर कदम की सटीग जानकारी प्राधी करण के दफ्तर के चक्कर काटे ओनलाइन पास करा सकते हैं इसके जरीए अब तक 11,000 से ज़ादा मकानों के नक्षे पास कराय चाचुके हैं इतना ही नहीं, MbDNA तमाम योजनाओं से चुड़े सवालों के जवाब देने के लिए Right to Information Cell का भी गठन किया हुआ है और इस Cell के जरीए अब तक 15,000 से ज़ादा सवालों का समाधान किया चाचुका है का फिरेदे बिलेदे तक 15,000 से ज़ाद प्लों के लादादार गोजनाओ सालन तक 17,000 से ज़ादा है अरो अरोग ए बोड़ कि अगित आपी हैं और यह एाउ पूला कि तुके जड़ मेल कि लुट भुट जो दो रोग जोड़ जो रह लाग कि अ, और दोगा है, कि अजया है, कि आपार कि लाग कि अभाल बाएक आपट है, कि अरी प्रहु कि अवाई जड़ पूले मेर तेम पूरे कार्याले परिसर में वाई-फाई और इंटरनेट की सुविधाव प्लब्द है लगभग सभी डिपार्टमेंट्स का कम्प्यूटर रिकरन किया जा चुका है जिसके बज़े से मैप अप्रूवल सिस्टम पून तया पेपरलेस है वेबसाइट के जरिये हर शिकायत या सुझाव सीधे प्रादी करण तक पहुचने की सुविधा कैम्प लगा कर लोगों को वेबसाइट से जुड़ने की ट्रेनिंग काम चलवी ही योजनाव से आगे जमीनी हकीकत के तौर पर नजराने लगा गंटा घर से चकराता रोग तक एक किलोमीटर के खेत्र को आम बोल चालमीर शहर का बॉटलनेक का हचाता था वहाँ सबसे ज़ाधा ट्राफिक जाम की समस्या देखी गई प्रादिकरन ने संग्यान में आते ही अतिक्रमन हटाने का फैसला कर दिया अतिक्रमन हटाने और सड़क के चोड़ीकरन के रास्ते में कई मकान और दुकाने आई लेकिन लक्ष था घंटा घर से प्रभात सिनेमा तक चड़क को 24 मीटर चोड़ा करने का लेहाजा प्रादिकरन ने ज़रूरी कदम उठाए जो सरकारी भूमी थी अक्षर इसमें स्लम डबलब हो रहे थे उसमें बिना किसी घर को तोड़े जो सरकारी जमीन लोगों ने कबज़ा कर रखे थी उसको हमने रिकलेम किया है और इसमें लगभग लगभग साथ सो बीगा सरकारी भूमी हमने रिकलेम कर ली है और रिकलेम करके नगर निगम के कस्टिडी में दे दी गई है इस पे MDDA द्वारा मौके पर तारबार लगा दिये गए हैं और सानसमस पर साइन एजिस भी लगाए गए हैं इस परकार लगवक साथ सौ भी का जमीन हमने रिकलेम करी है और ये देरादून के लिए एक लेंड बैंक हमने स्थापित किया है चकराता रोड के चोड़ी करन के मिशन में जिन लोगों के मकान चले गए उन लोगों के लिए ISBT के पास 96 फ्लैट्स की आवासिय योजना का निर्मान हुआ तथा विस्थापितों को उसमें आवास उपलब्द करा दिये गए जो आवास इसके बाद भी बच गए उन्हें आम जनता को आवन्टित कर दिया गया ISBT हाउसिंग स्कीम के तहट MDTA ने देहरादू मसूरिक शेतर में अविवस्तित बसी आवादी को विवस्तित ढंक से बसाने के लिए 560 EWS, LIG और MIG फ्लाट्स की मल्टि स्टोरी स्कीम लॉंच की इस स्कीम के तहट 32 स्क्वेर मीटर वाले 144 EWS फ्लाट्स, 44.35 स्क्वेर मीटर वाले 192 LIG फ्लाट्स और 70.40 मीटर वाले 224 MIG फ्लाट्स की योजना बनाई गई इस समय एक हमारी MED की MIG योजना कंप्लिशन की स्टेज में है हम इसको नॉम्बर एंड में उसका पैजिशन दे देंगे इसके अलावा ट्रास्पोर्ट नगर में हमारी MIG योजना और EWS LIG योजना गतिमान है उसमें कारिय प्रारम हो गया है इसके अतरिक्त हम होश्य में एक H&G योजना SBT पर लेकर के आ रहे हैं और इसमें 3 बेडरूम प्लेस 1 सर्वेंट रूम है एक बहुत महत्वून योजना हमारी है तरक्की की तस्वीर, ट्रांस्पोर्ट नगर सहरनपोर रोड पर 30 एकर जमीन पर ट्रांस्पोर्ट नगर की योजना को मूर्त रूप दिया गया इस योजना को फेज 1 और फेज 2 में बाटा गया ताकि काम बिना किसी रुकावट के निरंतर चलता रहे ट्रांस्पोर्ट नगर फेज 1 में 538 लोगों को इवं ट्रांस्पोर्ट नगर फेज 2 में 195 लोगों को पसेशन दिया जा चुका है इन लोगों को शहर से हटा कर ट्रांस्पोर्ट नगर में स्थापित किया जाएगा जिससे शहर के अंदर यातायात की सघंता को कम किया जा सके विकास की पहचान शॉपिंग कॉंप्लेक्स MDDA की योचना चकराता रोडबर्ग ब्लॉक टावर से प्रभाद सिनेमा तक सड़क के दोनों तरफ दो मंजिला शॉपिंग कॉंप्लेक्स पनाने की है जिनके बेस्मेंट में करीब दो फ्लोर की गार पार्किंग की सुविधा भी होगी इसके अलावा शेहर के विटरिनरिय अस्पताल की जगा लगभग 4783 स्क्वेर मीटर जगा पर 194 कारों की क्षमता बाली पार्किंग का निर्मान किया जा रहा है दिखने लगे तरक्की के निशान इस पेंसरी रोट पर राजीव गांधी बहु उद्देशिये कॉंप्लेक्स सेंटर शान्द से आगे बढ़ने की दास्तान सुना रहा है सहरनपूर हरिद्वार रोट पर अंतरराजीव बसड़ा और मल्टिप्लेक्स कॉंप्लेक्स का निर्मान हुआ अंतरराजीव बसड़ा मौझूदा वक्त में शान्दार तरीके से काम कर रहा है ये देश में B.O.T. मॉडल से बना पहला बसड़ा है राजपूर रोट का राजसी अंदाग राजधानी के महत्रों को ध्यान में रखते हुए राजपूर रोट के काया पलट का निर्ने लिया गया क्योंकि इस सड़क का वास्ता न सिर्फ आम लोगों से पढ़ता है बल्कि दुनिया भर से आने वाले पर टकों को भी इसी सड़क से गुजरना पलता है राजपूर रोड सौंदरी करण परियोजना के तहर जो निर्ने लिये गए आज उनकी चमचमाती तस्वीर साफ देखी जा सकती है चोराहों और सड़कों पर जगा जगा उत्तरा खंड के साथ साथ मसूरी देरादून क्षेत्र की पारंपरिक मूल्यों की वाल पेंटिंग्स भी लगाई जा रही है जिससे यहां अने वाले सेलानियों को एक ही नजर में इस क्षेत्र के सांस्क्रितिक, सामाजिक और पारंपरिक मूल्यों का एसास हो सके मसूरी मौल रोड का पूरी तरह सौंधरी करन शुरू हुआ ताकि इसकी विश्वस्तरिय छवी और चमक सके इसके अलावा देरादून में विभिन चौक जैसे गुद्धा पार्क, शहीद गिरीश भद्री, आईटी चौक और लेंस्टाउन चौक आदी के निर्मान के बाद ये पूरा क्षेत्र दिकास की नई उचाईया चूने लगा एमडी डिये ने सडकों को तो विश्वस्तरिय बनाने पर जोड दिया ही बलकि पैदल मुसाफिरों की सुरक्षा और सुविधा के लिए चार फुट ओवर ब्रिज के निर्मान का काम भी शुरू किया जिसमें से एक दैसीर के पास वाला फुट ओवर ब्रिज पूरी तरह कारेशील हो चुका है अगामी समय में एमडी डिये की जो विशेश योजनाएं हैं उनको पूरा होते होते देरादूर मसूरी का पूरी तरह काया कलप हो जाएगा इन योजनाओं के मताविक इंगिरा मार्किट री डिवेलप्मेंट प्लैन के तहत उस जगा पर नए भव्वे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स को मन्जूरी जिसमें कार पार्किंग की भी विशेश सुविधा रहेगी पब्लिक रैपिड ट्रांस्पोर्ट सिस्टम योजना के मताविक ISPT से साई बाबा के मंदिर तक ऐसे ट्रैक्स तयार किये जाएंगे जिन पर सिर्फ स्वचालित पॉट्स ही चल सकेंगे ताकि परिवहन संबंधी समस्याई कम की जा सकें मास्टर प्लान में 17 और गाव शामिल किये गए हैं जो शहर से लगे हुए हैं मास्टर प्लान लागो होने के बाद लोग अपनी जमीन का बेतर एवं सुनियोजित ठंक से स्तिमाल कर सकेंगे तथा इंक्षेत्रों के भविशे के विकास की रूपरिक अभी तयार हो जाएगी साथ ही अनियमित विकास को सुनियोजित विकास में परिवर्दित किया जा सकेगा रेलवे स्टेशन को शिफ्ट करने की योजना पर भी काम चल रहा है इसे हर्रावाला शिफ्ट किया जा सकता है मसूरी देहरादून की शान कहे जाने वाले गांधी पार्क में म्यूजिकल फाउंटेन की स्थापना की जा रही है ताकि परटकों को यहां कर एक दिव्य एहसास हो सके रैपिड ट्रीन्स चलाने की योजना यानि लाइट रेल ट्रांसपोर्ट से विधा पर काम लगातार चल रहा है इसके लिए एंजिनियर्स और M.D.D.A. क्यादिकारी दिन रात लगे हुए है रिस्पना बिंदाल तटों का काया कल्प M.D.D.A. की बेहद महत्वकांक्षी योजना है जिसके तहट तटों का सौंदर्य करण किया जाएगा जिन लोगों के घर इस योजना के तहट आएंगे उन्हें हाउसिंग स्कीम के तहट फ्लैट्स दिये जाएंगे ट्रांस्पोर्ट नगर और नगर निगम की जमीन को मिला कर ये प्रॉजेक्ट पूरा होगा रोकवे का नया रास्ता वो दिन दूर नहीं जब देरादून और मसूरी के बीच जल्दी ही एक और रास्ता कुल जाएगा रोकवे, यानि रोमान च्योरुद सहा का रास्ता हवा में तहरते हुए देरादून की देव भूमी से पहाडों की रानी से मिलन का रास्ता मसोरी में मॉल रोड पर विजली एवं टेलिफोन की लाइन को भूमिगत कर दिया गया है M.T.D.A. ने पिछले कुछ सालों में आम जनता की सुविधा की मताविक 5208 आवासिय एवं व्यावसाइक भावनों का निर्मान किया है कुछ कदम साथ चले तो कुछ फासले तै हुए अगर इरादे हो उन इरादों में इमानदारी हो और कुछ कर गुजरनी का जनून हो तो कोई लक्ष असंभव नहीं रास्ते बन रहे हैं कर्मयोगी उन पर चल रहे हैं और एक बारम पर एक शहर बनता जा रहा है लोगों के सपनों का शहर एक ऐसा शहर जिसमें हर किसी के लिए जगा है एक ऐसा शहर जो संभावनाव से भरा है उम्मीदों को पूरा कर रहा है काम्याबिया महज एक पड़ाओं है अभी मंजिनों को तैकरना भी बाकी है मसूरी देहरादून हर उस व्यक्ति को आवास देता है जिसके पास एक योजना विजन है और कहता है आईए उत्तरा खंड के मसूरी देहरादून क्षेत्र में स्वागत है आपका बन सकते हैं तो बनिये विकास की धारा के सह भागी संकल्प है ये विकास का है विकल्प हर एक आस का उमीदों की ये उडान है विश्वास की पहचान है ये तरक्कियों की बात है समझो अभी शुरुवात है अबस्काेमल के ये बने समय हुआत है झाल झाल